बॉलिवूर्ड की देशी गर्ड प्रेंका चोपडा का बर्रामपुर मामले में उत्तर प्रदेश को लेकर अपना गुसा निकालते हाल ही में देखा गया है जी हाँ काफी जादा गुसे से लाल हो गई प्रेंका चोपडा बारमपुर मामले को लेकर प्रेंका चोपडा ने कहा हमेशन से अपना सिर जुका लेना चाहिए कि हम अपने महिलाओं के लिए कुछ भी करने में आसाफल रह रहे हैं गौर हो कि अपने कैप्टन डॉक्टर पिता अशोप चोपडा की पोस्ट बरेली में होने पर हमेशा अपने पिता का सपोर्ट करने वाली प्रेंका जो खुद उत्तर प्रदेश की रहने वाली है जो कि बचपन बरेली में बिता चुकी है उन्होंने सैंट मारिया गोरिटी कॉलेज से पढ़ाई की थी इसके बावजुद यहां के लिए वो कुछ खास नहीं कर पाई इस मामले में प्रेंका चोपरा बहुत जादा तकलीफ में है प्रेंका चोपरा ने कहा कि हमें इस बारे में सोचने की जरूरत है कि क्यूं आंके लिए हो रहा है प्रेंका चोप्रा ने कहा है कि मुझे बहुत शर्माती है कि हमारे देश में ये सब हो रहा है और इस पर हम कुछ भी नहीं कर पा रही है प्रेंका चोप्रा ने ये भी कहा है कि वो बहुत परिशान है प्रैंका चोप्रा ने पोश्ट करते हैं इस तरह के वियोफान महिलाओं के साथ बार बार बहुत तकलीफ दे हैं। इस बारे में उन्होंने कहा कि वो रोते हैं, हम रोते हैं और इसके बाद भी कोई सुनता नहीं, कोई चीखें नहीं सुनता. चीकती रहती है aí प्रेंका चोपरा महीलाओं के लिए उनकी तरह तमाम लोगे जो महीलाओं के लिए आगे बढ़ करकाム करने के लिए इंबिताभ है लो रही है, चीक रही है, एमोशनल हो रही है लेगन कोई सुलने को न हम नहीं ले रहा उनकी बातों को इस तरह से जलील किया जा रहा है प्रिंका चोप्रा बहुत नाराज है प्रिंका चोप्रा ने अपने नाराजगी जाहिद कि आखिर कब तक ये सब चलेगा और कितनी लड़ियों को कुर्पानी देनी पड़ेगी आखिर ये सब कब खत्म होगा परिका चोपया नाराज होकर ये कहवेटी नेक्षनाइन ये जूम से तरपती गरिपो